आज हम Karl Pearson's coefficient of skewness का अभ्यास करने वाले हैं सबसे पहले तुम्हें यह समझने की जरुवत है कि skewness का मतलब क्या होता है अब वैसे थे उसके उपर हमने एक separate lecture बना के रखा है बट अभी तुम लोगों को जितना समझने की जरुवत है इसके बारे में वो मैं तुम लोगों को अभी बता रहा हूँ इस lecture के बाद अगर तुम्हें वो lecture देखना है तो तुम देख सकते हो your life, your choice, who the fuck am I to tell you what to do and what not to do अब अभी तुम्हें क्या समझने की जरुवत है देखो, skewness का मतलब क्या होता है distribution of data set के अंदर if there is a lack of symmetry तो उसको हम skewness कहते है now when it comes to skewness तुम्हें तीन चीज़ समझने की जरुवत है सबसे पहली चीज़ इसको normal distribution कहते है जब central value के आजू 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 डेटा equally distributed है तो ऐसे distribution को हम normal distribution कहते है ओके, now when it comes to skewness there are two types of skewness positive skewness and negative skewness positive skewness के अंदर क्या होता है देखो positive skewness के अंदर जो tail है बाइदर इसको tail कहते है positive skewness के अंदर जो tail है वो right side में long होती है और इसको हम यह भी कह सकते है कि the distribution is positively skewed and इसी same चीज़ का opposite कर दो negative skewness के अंदर क्या होता है negative skewness के अंदर यह tail है यह टेल लेफ्ट साइड में जादा लॉंग होती है और इसको हम यह कह सकता है कि दर डिस्रिबूशन इस नेगेटिवली स्क्यूड ठीक है तो जितना तुम लोग को समझने की जरुवत थी अभी मैंने तुम लोग को उतना समझा दिया है अब तुम्हें यह समझने की जरुवत है कि अगर तुम्हें यह पता करना है कि वेदर डिस्रिबूशन इस पॉजिटिवली स्क्यूड या नेगेटिवली स्क्यूड तो नॉर्मली यह पता करने के दो तरीके होता है सबसे पहला तरीका इस बॉली स्क्यूड जिसके अंदर हमें कौटाइल्स निकालने पड़ते हैं और उन कौटाइल्स के मदद से हम यह पता लगा सकते है कि वेदर डिस्रिबूशन इस पॉजिटिवली स्क्यूड और नेगेटिवली स्क्यूड और जो दूसरा तरीका है काल पियर्सन कोईफिशन और स्क्यूड जिसके अंदर इस फॉर्मिला यह इसको तुम टॉपिक भी कह सकते हो हम फॉर्मिला को कंस्डर करके आगे बढ़ेंगे तो यह जो फॉर्मिला है इस फॉर्मिला को हम कहते है पियर्सन स्मर्ट च्यूड अब यह जो पियर्सन स्मूड च्यूड अंगर तुम्हें इस फॉर्मिला के ठूरु यह पता लगाना कि वेदर अगी तो इसके लिए तुम्हें मीन मॉड और स्टैंडर्ड डिविएशन निकालना पड़ता है तो अभी अगर तुम्हें मीन values डालने है तो उसके लिए तुम्हें mean mode और standard deviation find out करना पड़ेगा और अगर तुम्हें mean mode और standard deviation find out करना है तो यह सारे के सारे values तुम्हें find out करने पड़ेंगे और अगर तुम्हें सारे के सारे values find out करने है तो उसके लिए तुम्हें यह table बनाना पड़ेगा इस दिये गए question को consider करके और फिर ही हम आगे जा सकते है और पता लगा सकते हैं चीजों को राइट अब यह दिया गया कुशन है इस को सॉल्फ करेंगे सवाहा अब शुरू करते हैं क्या करेंगे सबसे पहले सबसे पहले जो होरीजंटल लेटा दिया गया है इसको वर्टीकल ली और एंज करेंगे तो हमने कर लिया है करना पड़ता है अब तुम लोग बहुत सब्सक्राइब करना पड़ता है अब तुम लोग बहुत सब्सक्राइब अब इसके बाद एक बहुत सब्सक्राइब और वह बहुत सब्सक्राइब करना पड़ता है ए क्या है ए है अज्यूमड मीन मतलब तुम्हें एक वैल्य अज्यूम करनी पड़ती है अब वैल्य तुम कैसे अज्यूम करोगे देखो जो सबसे हायस फ्रिक्वेंसि है dan तो इस हाइस फ्रिक्वेंसी का मिर्ड जो है वो हमारा ए बनेगा ओकए तो मतलब हमारा a क्या है हमारा a है पचास ठीक है अब next step next step क्या करेंगे next step हम m-50 निकालेंगे बाइदवे म-50 नहीं है मतलब एक्जाम में जब तुम लिखो यहां पर फॉर्मिला है एम माइनस ए है हमारा 50 इसी लिए आप फिटी लिखा है मैंने ठीक है तो को अब एम के एम 1010-50-40-30-50-20-50-50-50-70-50-50-20-90-50-20-90-50-40-40- ला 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 ओक्रे इसके बाद हम क्या करेंगे इसके बाद डिय एक्स निकालेंगे और हमने क्यू निकाला क्या मैं पागल कुछ निकालेगा नो यह हमने इसी लिए लिकाला थाकि हम डी एक्स निकाल सके डी एक्स के अंदर देखो मैंने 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 सब्सक्राइब आगे बढ़ते तो अभी दिएक्स निकालेंगे एम माइनस फ्टी अपन एच अब तुम लोग लिमिट माइनस उसका लोग लिमिट कर लो तुम्हें एक नंबर मिलेगा विच इस ट्वेंटी माइनस जिरो कर लो ट्वेंटी मिलेगा एच इसका मतलब सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिमिट कर लिमिक लुए और कियो नकाल रहा है यह सारे के सारे के से यहां पर put up किया जाए ओके तो f के एफ यह फ्रिक्वेंसी जो है वो f है हमारा ठीक है तो f into dx f into dx मतलब 8 into minus that is minus 16 minus 1 into 12 that is minus 12 0 into 30 that is 0 1 into 14 that is 42 into 6 that is 12 dx square क्या होता है dx square what the hell is dx dx is this like minus 2 minus 2 का square क्या होता है 4 1 का square क्या होता है 1 0 का square क्या होता है 0 1 का square क्या होता है 1 2 का square क्या होता है 4 right then उसके बाद FDX square what the hell is F F F F DX square basically यह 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 that is 8 into 4 1 8 is it 1 6 यह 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 32 32 1 into 12 that is 12 0 into whatever is 0 1 into 14 that is 14 and 4 into 6 16 is 6 to 16 is 12 18 अब यह हो गया बट यह सब करके कोई फायदा नहीं है क्योंकि यह जितनी भी चीज़े यहां पर समेशन पूचा गया है समेशन मतलब इन सब का टोटल मतलब अगर हमें पता है FDX मतलब हमारे पास FDX का यह कॉलम आ चुका है बट यहां पर FDX पूचा ही नहीं गई यहां पर पूचा गया है तो समेशन आफ FDX पूचा गया है तो अगर हमें समेशन आफ FDX निकालना है तो इसके लिए इसका टोटल निकालना पड़ेगा तो अभी आपर देखो यह गया यह गया तो माइनस टू बचा लेक फॉरी माइनस एक्षीं दर इस मैनस टू बेर शाफ लाइक यह गया यह पूचा भी नहीं है Summation of FDX square, Summation of FDX square is equal to 4, 5, 6, 6 and 4, that is 10, okay Summation of FDX, wait a second, yeah Summation of DX square Sorry for that, my bad, Summation of DX square is equal to, yeah 10, whatever, okay Now, Summation of FDX square, that is Summation of FDX square, now what is Summation of FDX square 32 plus 12, that is 44, 44 plus 4, that is 48 and 48 plus 10, that is 58 and by the way यहापे 18 नहीं है, 4 into 6, that is 24, अब फिर से टूटल करते है, एक बार 44 plus 14, 15, that is 58, 58, 68, 78 and 82, ठीक है, यहापे यह values आ गया हमारे, अब हम ही क्या करना है, हम इस सिम्पली सारे के सारे values यहापे पुट अप कर देने है, वादेलिस ए, वादेलिस ए, एस 50, पचास, प्लस, Summation of FDX, वादेलिस Summation of FDX, that is, माइनस 2, अपॉन Summation of F, वादेलिस Summation of F, calculate कर लो, 20, 50, 70, ठीक है, Summation of F is 70 into H, वादेलिस H, H मतलब 20 है हमारा, तो बस दाल दो से कैल्सिम है, अगर तुम इसको कैल्सिम में डालोगे, तो तुम्हें मिलेगा, 49.42, अब यह हो गया, इसके बाद आता है, मोड का फॉर्मिला, हमने मीन find out कर लिया, मोड find out करेंगे, मोड, सबसे पहले L, what L is L, L का मतलब जो frequency हमने consider क्या था, हमने 30 frequency consider क्या था, right, 30 frequency का जो size है, size का जो lower end है, उसको हम L कहेंगे, which is 40, तो basically L is 40, right, उसके बाद, what L is F1, F1 मतलब ही हमारा frequency, हमारा frequency 30 है, right, so 30, plus F0, अगर F1 30 है, तो F0 क्या होगा, 12, right, तो F0 would be 12, upon 2 into F1, what L is F1, wait a second, what L is F1, F1, F1 is 30, तो 2 into 30, minus F0, F0 is 12, and what is F2, अगर यह F0 है, अगर यह F1 है, तो यह F2 होगा, right, so F2 is 40, into H, H का मतलब 20, डालो Galsy में, guys there is a small mistake here, यहाँ पर 30, minus 12, चाहिए, यहाँ पर F1, minus F0, ठीक है, अगर तुम इसको Galsy में डालोगे, और calculate करोगे, तो तुम्हें मिलेगा, 50.58, ठीक है, तो mean और mode आ गया, अब हम standard deviation calculate करेंगे, now standard deviation कैसे calculate करेंगे, simple है, values हमने find out already कर रखिया, बस डाल दो, summation of FDX square, क्या होता है, summation of FDX square is 82, upon summation of X, 70, summation of F, 70, minus, summation of FDX, यह FDX square नहीं है, FDX, summation of FDX क्या होता है, summation of FDX is minus 2, so, minus 2, यह निकाल देते है, क्या करेंगे, इतने brackets का, ठीक है, upon, so minus 2 upon summation of F, that is, 17 square, into edge 20, तो अगर तुम इसको galaxy में डालो के तो, answer आएगा, 21.63, ठीक है, तो mean more standard deviation आचुका है, अब यहाँ पर बस डाल दो, what that is mean, mean is, 49.42, minus mode क्या है, what that is, mode is, 50.58, upon standard deviation, that is, 21.63, ठीक है, तो अभी अगर तुम इसको galaxy में डालोगे, तो तुम्हारा answer मिलेगा, minus 0.053, अभी है, minus 0.053, यह जो answer है, यह negative है, अभी answer क्योंकि negative है, इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे, कि the skewness is negative, this means that, the distribution is negatively skewed, ठीक है, यहाँ पर मैं बस लिख रहा हूँ, the distribution is negatively skewed, क्योंकि हमारे पास जगए नहीं है, तो यह तुम्हारा पूरा अगरों प्रॉब्म हों गया, कमेंट सेक्शन में बताओ, लेक्चर कैसा लगा, यह प्लेलिस्ट है, सारे लेक्चर से हाँ पर मिल जाएगे, इस सब्जेक है, थैंक इस सॉमाच,